Good morning student, my name is Ajay. मैं आपको क्लास ट्वेल्व कॉमर्स का BUSINESSES MATHEMATICS AND STATISTICS करवा रहा था। इसमें हमने चैप्टर टू का एक्सरसाइज टू बी का पिछले वीडियो में हमने फोर नंबर क्वेश्चन तक कंप्लीट किया था। आज हम five number question number five से कंटिन्यू रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव में zero point five plus zero point five five plus zero point triple five N पदों तक का योगफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, zero point five plus zero point five five zero point triple five plus two N terms. Decimal हटाएंगे फाइव बाई टेन, यहाँ डेसिमल हटाएंगे फिफ्टी फाइव बाई हंड्रेड, यहाँ डेसिमल हटाएंगे hundred, five hundred fifty five by one thousand plus two N terms. Five common लेंगे, one by ten plus eleven by hundred plus one eleven by one thousand plus two N terms. ठीक है, उसके बाद हम क्या करें, नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे इंटरनली नाइन, तो इसको नाइन से मल्टीप्लाई करते तो हम इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ डिवाइड भी करते हैं। ठीक है, वापस अगर हमको इस पोजीशन में आना हो तो ये नाइन कॉमन लेंगे तो वन, यहाँ पर इलेवन, यहाँ वन इलेवन, बाहर में नाइन कॉमन आएगा, ये नाइन नाइन कैंसिल करके इसको फिर बैलेंस कर देगा। ठीक है, five by nine, nine by ten को हम one minus one by ten लिख सकते हैं। अगर इसको सॉल्व करेंगे तो ten minus one by ten, nine by ten आ जाएगा। ठीक है, वैसे ही one minus one by hundred plus one minus one by thousand plus two N terms. ठीक है, अब क्या करेंगे, वन जो है वन वन, तो one plus one plus one two N terms अलग कर लेंगे, इसमें माइनस कॉमन ले लेंगे और one by ten plus one by hundred plus one by one thousand plus two N terms ले लेंगे। ठीक है, one plus one plus one, अगर इसको समझाते हैं कि इसको हम एन क्यों लिखे हैं। ठीक है, अगर चार टर्म है one plus one plus one, ठीक है, तो इनका सम भी फोर होगा और फोर टर्म्स है तो number of terms is equal to four और इनका सम भी फोर होगा, इक्वल होगा। इसलिए हम जहाँ तक ये जाएगा तो लास्ट वाला जो एन होगा नंबर ऑफ टर्म्स, इनका सम होगा इसके बराबर होगा। ठीक है, फिर यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर क्या फॉर्मूला होता है, वन बाई टेन है फर्स्ट टर्म, रेशियो निकालेंगे one by one hundred divided one by ten, second term divided first term. अगर हम इसको मल्टीप्लाई में चेंज करें तो ये क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा, टेन बाई वन कैंसिल करेंगे वन बाई टेन आ जाएगा। ठीक है, one by ten common ratio आ जाएगा। आप क्या करोगे, उसमें पुट करेंगे one by ten common ratio की जगह one minus one by ten. और दूसरा चीज़ क्या है, वन बाई टेन क्या है, वन से लेस है, आर लेस देन वन, और जब लेस देन वन होता है, आर का वैल्यू लेस देन वन होता है तो क्या सम ऑफ एंथ टर्म क्या लेते हैं, formula A one minus R to the power N divided one minus R. ठीक है, one minus one by ten the power N one minus one by ten. इसी को सॉल्व करते हैं, One minus one to the power n and ten the power n. तो वन का अगर वन थाउजेंड भी पावर होगा तो क्या आएगा, वैल्यू वन आएगा। तो यहाँ पर वन का कितना भी पावर हो, एन का वैल्यू कितना भी हो, इज इक्वल टू क्या आएगा, वन ही आएगा, ठीक है। इधर टेन का एलसीएम लेंगे, ten into ten minus one. अब आ जाएंगे फाइनली हम लोग five by nine n minus one by ten, ten the power n minus one, ten the power n, nine by ten, ठीक है। अब क्या होगा, वन बाई टेन, टेन ऊपर से आएगा और नाइन ऐसे रेशियो हो जाता है, ये टेन टेन कैंसिल हो जाएगा, ten the power n minus one, ten the power n minus one, minus one power में नहीं है, ten the power n minus one है, टेन दी पावर एन फिर अलग से ये माइनस वन, ठीक है। ये पावर के साथ माइनस वन नहीं है, इसके साथ है, ठीक है। Nine into ten the power n multiply हो गया, ये फाइनली आपका आंसर हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन सिक्स नंबर जो है सेम क्वेश्चन है, वो आगे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए इसको ओमिट करते हैं। सेवन नंबर देखते हैं। सेवन नंबर में one plus two plus two का स्क्वायर के कितने पदों को लिया जाए कि उसका योगफल फाइव हंड्रेड इलेवन हो। तो सेवन नंबर बनाते हैं, one plus two plus two का square, a equal to one, r second, second term by first term two, r क्या है ग्रेटर देन वन है, तो ग्रेटर देन वन में क्या लेते हैं formula, a into r to the power n minus one r plus one, sorry r plus one नहीं आर माइनस वन, ठीक है। इसका value five hundred eleven, five hundred one minus two the power n minus one, two minus one, five hundred eleven two n to the power n minus one, one का नीचे को कोई वैल्यू नहीं है, to the power minus one equal किधर आएगा प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। माइनस वन इक्वल किधर आएगा प्लस वन हो जाएगा। Five hundred twelve is equal to to the power n, two का पावर नाइन का वैल्यू होता है फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, ठीक है। और जब दोनों इक्वल के दोनों और बेस सेम हो तो पावर भी क्या होता है इक्वल हो जाता है। ए का power m equal to a का पावर एन, दोनों बेस सेम है, ए ए बेस सेम है तो पावर भी क्या होगा सेम हो जाएगा, ठीक है। तो एन का वैल्यू क्या आ गया नाइन आ गया, ठीक है। एट नंबर क्वेश्चन में आते हैं। एट नंबर क्या कहता है, यदि किसी जीपी का प्रथम ए पद ए है और एनवा पद बी हो तो एन पदों का गुणनफल पी हो तो दिखाइए p square equal to a b का पावर एन, ठीक है। तो एट नंबर क्वेश्चन में बनाते हैं।
तो फ़र्स्ट टर्म को क्या था? ए था। एंथ टर्म क्या था? बी था। Last term. And common difference क्या ले लेते हैं? R product of n terms is equal to P, so that P square is equal to A B to the power n, to the power whole n, ठीक है। Nth term is equal to B, क्या होता है nth term का formula? A into first term into ratio common ratio का power n minus one is equal to B. B by A, A क्या होगा उधर जाके डिवाइड करेगा बी को, तो B by A R N minus one, ठीक है। पी तो ये क्या है? Product of n terms, A into A R into A R square plus into A R cube dot dot A R N minus one. ये आपका लास्ट टर्म हो गया, लास्ट टर्म लिए ना A R to the power n minus, तो ये लास्ट टर्म हो गया ए आर वन, ठीक है। तो यहाँ पर ए का पावर एन कर देते हैं, अलग कर दे रहे हैं, जैसे कि ए है ये, फिर ए है, फिर ए है, तो क्या हो गया one plus one plus one, जितना नंबर ऑफ टर्म्स तक गया होगा तो ये ऐड होगा, तो हम डायरेक्ट एन लिख देते हैं, ठीक है। यहाँ मान लीजिए कि ये तीन टर्म तक गया है, तो ये ऐड होगा one plus one plus one, तो ए का पावर क्यूब हो गया, ठीक है, ए का पावर क्यूब हो गया। तो यहाँ नंबर ऑफ टर्म्स भी वन प्लस टू, तो हम लोग नंबर ऑफ टर्म्स भी थ्री ही हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम लोग ए का पावर एन लिख देंगे, क्योंकि मल् अगर बेस सेम हो और मल्टीप्लाई फॉर्म में हो तो उसके पावर को क्या करते हैं, ऐड करते हैं। तो ये सारे पावर इसके ऐड होंगे, one plus one plus two, one plus three, one plus four, वैसे आगे की ओर, तो एन टर्म तक दिया जाएगा, ठीक है। आर का one plus two plus three dot dot n minus one तक जाएगा, ठीक है। आर ये one plus two plus three जा रहा है ना, तो इसका सम निकालेंगे हम लोग। ये क्या है, ए पी के फॉर्म में है। ए पी क्या करता है, एन बाई टू, ठीक है, एन बाई टू क्या फॉर्मूला था ए पी का सम वाला, n by two two A plus n minus one D common difference, ठीक है। तो यहाँ पर है एन का वैल्यू हम लोग क्या लेंगे, यहाँ पर एन माइनस वन लेंगे, क्योंकि यही लास्ट तक गया हुआ है, ठीक है, समझ में आ रहा, एन माइनस वन तक लेंगे, ठीक है। एन माइनस वन लेने का वजह क्या है कि यहाँ पर आर का वैल्यू नहीं है, मगर काउंट तो यहाँ से यहाँ तक एन टर्म तक जाएंगे हम लोग, ठीक है, इसलिए पावर में एन माइनस वन है। तो n minus one by two, two into one first term plus n का वैल्यू क्या है, n minus one minus one bracket close common difference multiply one, तो R n minus one by two, ये two plus n minus one bracket open होगा माइनस वन, वन मल्टीप्लाई होगा तो वही चीज़ रह जाएगा, ठीक है। ए का power n R n minus one by two, two plus n minus two, ये plus two minus two cancel हो गया, बचा यहाँ पर क्या एन, ए का power n R n into n minus one by two, ठीक है। आर का power n minus one by two into n, ये मल्टीप्लाई एन में है, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, ब्रैकेट में कर लेंगे। हमको एक फॉर्मूला पता है एक्सपोनेंट का, ए का पावर एम इंटू का होल पावर एन क्या होता है, एम इंटू एन। तो इसी पोजीशन में ये वाला है, इसी पोजीशन में हम इसको कर लेते हैं। फिर एक फॉर्मूला होता है एक्सपोनेंट में ही, ए का पावर एम एंड बी का पावर एम, दोनों का पावर सेम है तो हम ऐसा करके लिख सकते हैं अंदर में और होल कर सकते हैं ब्रैकेट एम। तो ये काम किया है हमने यहाँ पर, ए ए हो गया होल बी और पावर दोनों का सेम है तो हम ऐसा करके लिख सकते हैं, ठीक है, A into R n minus one by two, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, एन माइनस वन और वन बाई टू, इसको बाहर कर देते हैं। बाहर करने से क्या होगा, A sorry R n minus one, इसको वन बाई टू ऐसे भी लिख सकते हैं। तो यहाँ इसको हम ऐसे करके लिख दिए वन बाई टू, ठीक है, ब्रैकेट में इस फॉर्मूला का यूज़ करके, ठीक है। पहले एम इंटू एन की n minus one into one by two लिख सकते हैं इसको, और उसके बाद n minus one bracket whole one by two, ठीक है। Finally R n minus one one by two n आ गया, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, A B by A half, B by A half क्यों लिए हम, क्योंकि R n power minus one, R n minus one is equal to B by A है, ठीक है। तो इसके जगह हम क्या करेंगे, पुट कर देंगे क्या, बी बाई ए, इसकी जगह पर, ये वाले पार्ट की जगह पर हम क्या पुट करेंगे, R n minus one B by A, ठीक है। बी बाई ए पुट कर दिए, हाफ बोथ साइड स्क्वायरिंग करेंगे, पी स्क्वायर हो जाएगा इधर, इधर भी स्क्वायर करेंगे तो टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा टू एन, ठीक है। तो ये टू क्या करेगा, सिर्फ एन को बाहर रहने देते, टू को अंदर कर देते, तो ए स्क्वायर हो जाएगा बी बाई ए, ये वन बाई टू से टू मल्टीप्लाई होगा तो टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो A square into B by A होगा, ए कैंसिल होगा, यहाँ ए स्क्वायर का मतलब क्या है, ए इंटू ए, यहाँ एक ए इसको कैंसिल कर देगा, ठीक है। तो बचेगा A into B, A B का पावर एन, यही हम लोग को प्रूफ करना था, ठीक है। नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। हम्म, nine number, the sum of the n terms of series is a, the sum of n terms of series is a to the power n minus b, find its nth term. A into to the power n minus b, find the nth term are the terms of the series in GP, ठीक है। तो नाइन नंबर देखते हैं, sum of n term a into two n minus b, सम ऑफ क्या करते हैं, एक क्या करेंगे, घटा देंगे, ठीक है। एक मतलब जैसे ये टू फोर सिक्स एट जा रहा है, ठीक है, तो ये सम ऑफ एस फोर, तो four six ten, ten twelve eight twenty हो गया इसका इन फोर टर्म का। फिर फोर माइनस वन करते हैं, ठीक है, तो फोर माइनस वन करते हैं तो क्या आएगा, थर्ड टर्म, तो सिक्स फोर टेन ट्वेल्व आएगा। अब S four minus S three करते हैं तो ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व, तो ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व क्या आ गया मेरा एट, तो ये लास्ट टर्म आ जाता है। तो इसी तरीके से हम निकाल सकते हैं, ठीक है। S N minus N S N minus one, formula भी यही है लास्ट टर्म निकालने का, ठीक है। ए का into two the power N minus B minus ये अभी था A into two N minus one, यहाँ पर क्या हो गया एन का वैल्यू एन माइनस वन, तो N minus one minus B कर देंगे, ठीक है। ओपन करेंगे ब्रैकेट, माइनस इसके साथ हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस कैंसिल हो जाएगा। A into to the power N minus A into to the power N minus one, A into to the power N minus A into to the power N by two, ऐसे करके हम लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि ए का पावर एम और ए का पावर एन क्या होता है, बेस सेम होने से एम माइनस एन। तो ये वाला जो है ये इस पोर्शन में लिखा हुआ है, ठीक है। अब उसको हम चेंज किए ये वाले पोर्शन में, to the power N by two, ठीक है, डिवाइड में। फिर हम क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे टू, टू क्या करेगा यहाँ पर मल्टीप्लाई करेगा A into two the power N into two minus A into two the power N, ठीक है। A into two the power N common लेंगे, टू माइनस वन होगा टू, तो ये वन हो जाएगा। वैल्यू क्या आ जाएगा, वैल्यू आएगा A into two the power N into one divided two, A into two the power N two. आइए फिर यहाँ पर क्या होगा, यही फॉर्मूला ए का पावर एम ए का पावर एन, बेस दोनों सेम होगा तो डिवाइड में क्या होता है, पावर माइनस होता है, तो N minus one A into two the power N minus one. फिर चेक करना है, चेक करते हैं कि ये जीपी में है कि नहीं, तो पुट करते हैं T one A into two one minus one, तो A into two the power zero. और जब भी किसी भी किसी नंबर किसी पे भी पावर अगर जीरो रहेगा तो वैल्यू हमेशा वन होता है। One T two minus one A into two two A, A into two the three minus one four A and A into four to the power four minus one two the cube eight A, ठीक है। अब इसका कॉमन रेशियो निकालेंगे, two second term divide first term, two A by A, A cancel two, Third term divided second term four A by two A cancel ठीक है? तो दोनों इक्वल आ गया, ठीक है? Common ratio so the given series in G P यही हमको शो करना था। फाइंड द अगला क्वेश्चन क्या है? Find the nth term and the sum of the n terms of the series one plus one plus two plus one plus two plus two का स्क्वायर प्लस डॉट डॉट आगे की ओर। ठीक है तो टेन नंबर हम बनाएँगे। टेन नंबर में देखिए one plus one plus two plus one plus two two square plus two n terms one plus two plus two square plus two का power cube plus two the power n minus one. ये समझ में आ रहा है ये क्या है? ये जैसे कि आगे की ओर बढ़ा तो लास्ट टर्म हम देख रहे हैं। लास्ट टर्म हम लोग का वैल्यू लास्ट टर्म ये निकाल रहे हैं। वन ऐसे करके बढ़ रहा है ये वन वन प्लस टू फिर अगला one plus two two square फिर अगला क्या आएगा one plus two plus two square plus two cube ऐसे की ओर आगे बढ़ रहा है। तो one plus two square plus two cube dot dot to the power n minus one ठीक है? क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक छूट रहा है, यहाँ से वन स्टार्ट हो रहा है, मगर नंबर ऑफ़ टर्म्स यहाँ तक जा रहा है। टू एन माइनस वन लिखते हैं हम लोग, ठीक है? तो last term one to the power n minus one two minus one है, ठीक है? तो यहाँ पर हम लोग का एंथ टर्म आ गया one into two the power n minus one इसको सम कर दे रहे हैं, ये वाला पार्ट को हम लोग क्या कर रहे हैं, सम कर दे रहे हैं, ये बस इसको नहीं, ये वाले पार्ट को हम लोग सम कर रहे हैं, ठीक है? लास्ट टर्म का वैल्यू निकाल रहे हैं, one into A R ratio क्या लिखते हैं, A R n minus one R minus one तो ए क्या है मेरा वन है इसमें, और कॉमन रेशियो क्या है टू है, two by one two n minus one two minus one तो लास्ट टर्म मेरा क्या आ गया टू एन माइनस वन ठीक है, यही लास्ट टर्म मेरा आया। फिर पुट करते इसमें value two minus one one T two three seven ठीक है, जा रहा है ये one two three one plus two two का square four four plus two six six one seven, ऐसे की ओर आगे जा रहा है, तो ये आ गया। अब यहाँ पर इसका सम करना है, one plus one plus two one plus two two square, तो one plus one one plus two plus one one plus two plus two square plus one, हम क्या करते हैं सब में वन वन ऐड कर देते हैं, ठीक है। इधर क्या करते हैं, जो जो वन ऐड किए हम उतना वन वन सब में माइनस भी करेंगे क्योंकि बैलेंस करना होगा। इसमें एक्स्ट्रा हम वन ऐड किए हैं तो ये वन माइनस हो गया, इसमें भी एक्स्ट्रा वन किए तो ये माइनस कर दिया, ये वन ऐड किए इसमें तो ये माइनस कर दिया, तो one plus one two Four eight two n terms minus ये जहाँ तक भी गया, अभी तक मैंने बताया था कि one plus one plus one को अगर सम करेंगे तो हम लोग एन भी लिख सकते हैं। जहाँ तक ये एन टर्म्स गया है उतना ही सम ये एन होगा, ठीक है। तो two plus four plus two n terms minus n, ठीक है, टू टू का square plus two cube to the power n minus n. फिर हम लोग ये फॉर्मूला में बैठाएंगे two plus two n minus one, two minus one minus n, two to the power n minus one minus n यहाँ तक, ठीक है, two to the power n minus one minus n, two into two the power n minus two, इससे मल्टीप्लाई हुआ माइनस टू माइनस एन, इसको सॉल्व करेंगे ये हमारा वैल्यू आ जाएगा, ठीक है, एन प्लस वन, इस पर पावर वन है तो मल्टीप्लाई में बेस सेम होता क्या होता है n plus one minus two minus one. इससे अब आगे का वीडियो हम लोग अगले क्लास में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। ये वाला वैल्यू समझ में आया, ये वाला क्या हुआ, टू का पावर एन इंटू टू का पावर एन, बेस सेम होता है तो क्या होता है n plus one power add हो जाता है, तो ये हो गया n plus one minus two minus n, ठीक है।